किसान भाईयो नमस्कार स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ में भाईयो आज हम आये हैं गाउं छुर में और यहां पर एक भाईया ने हमारे ने लिया है कुबोटा M.E.U. 502 भाईयो यह है टेक्टर अभी जन्वरी में लोंच हुआ है और आप देख सकते हैं कितना पाईयो टेक्टर जो है कमपनी ने खास पचाज है चार सिलिंडर के साथ मैं रूटर के लिए इस पेसल बनाया है इसमें भाईयो आपको पान्जो चालीज और साथ सो पचास राउंड मिलेंगे पीडियों के आप इज़े कहीं भी एड़िश्ट कर सकते हैं किसी भी आर्प सेम हो रहा है वहाँ चला सकते हैं कि टेक्टर में भाईयो कही टेक्नोलोजी इतनी बढ़िया है जब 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 जैसे सेंग्रोमिक्स गेर्बोक्स है ट्वैल पलस फॉर का और डूवल पीटियों मिलेगी आपको एक तुप पावर इस्टेरिंग दे रही है लेकिन कुपोटा ने ऐसा नहीं किया कुपोटा ना भाईयो डूवल एक्टिंग पावर इस्टेरिंग पंप दिया है जिससे जो है किसान भाई अपने ट्रैक्टर को लंबे समय तक चला में और ठकान उन्हें बिल्कुल भी महसूस नहों यह ट्रैक्टर भाईयो थ्री स्वीड में मिलेगा लो हाई मेडियम आप किसी भी गेर में चला होंगे तो आपको इसका जो है डीजल का एवरेज बहुत ही जबजस्ट मिलेगा भाईयो आप देख सकते हैं ट्रैक्टर जो है साथ सो बचाजारी पेंप करवा दिया और ट्रैक्टर जो है बिल्कुल भी दब नहीं नहा बहुत ही बढ़िया जबजस्ट चल रहा है यह बाईयो इसलिए दिया हुआ है कि जहां आपको चीह आप उसी जादर जास्ट की जमीन है तो आप वहां 750 पर चला सकते हैं लेकिन इस बात का आपको जरूर ध्यान डगना है कि आपका ट्रैक्टर आर्पियम ड्रोप ना करें अगर आपका ट्रैक्टर आर्पियम जीरो दो बहुत ही जबज़े ट्रैक्टर है और भाईयो खेत में डेमो लिया जाएगा आप देख सकते हैं ट्रैक्टर की जो है सकती मान का रोटवर जिस चला रहा है और लिप्टे बिल्कुर खोल दी अलग यह देख सकते हैं लिप्ट जो है फिरी करके चला दिया और कहीं भी किसी बात की कोई दिक्कत नहीं है भाईयो जब लिप्ट खट जती है तो फिर तो कोई भहम ही नहीं रहता कि उन्हें लिप उठा रखी होगी ड्राइवर ने या दबा रखी होगी ट्रैक्टर बिल्कुल फिरी चल रहा है यह देख सकते हैं आप कि देख लो यहां पर है कि अ कि अ कि अ कि अ कि एक्टर भाईयों बिना कि आर्पियम ड्रोप करें करें चल रहा है कंपनी पच्पन जीरो दो पर आप साल की सूपर वारंटी भी दे रही है और रूटर पे जो है भाईयों तीन भाई खड़े हुए हैं सतर सतर किलो के भी बाल लो तो दो कुंतल दस किलो बजन इस तो पर है लेकिन ट्रैक्टर बिल्कुल बढ़िया चल रहा है पच्पन जीरो दो जो भाईयों चार सिलंडर पचास एच्पी की रेंज में बहुत ही जब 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 आया है परंट टायर साथ पचास सोड़े के हैं इसके और पिछले टायर सोड़ा है नो 28 के और भाईयों अब लोग के तीसरे में लगा दिया टैक्टर आप दे और भाईयों टैक्टर की आवाज इतनी प्यारी है टैक्टर की आवाज बिल्कुल भी महसूद नहीं हो रही कि टैक्टर लोड़ पर चल रहा है कि यह आप देख सकते हैं भाईयों आप रोटाविटर की तना जब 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 फिचरा है टैक्टर को और यह देख सकते हैं भाईयों आप रोटाविटर की तना जब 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 फिचरा है टैक्टर बिना किसी लोड़ के बिल्कुल बढ़िया भाईयों यह तरीका वैसे गलत है वाजी पर जो है रोटर के से पैर रपढ़ जाता है लेकिन किछान जो हैं उत्तापाई हैं मानते नहीं बिल्कुल भी एक्टर की आवाज शुन सकते हैं किसी शांदार आवाज है बिना किसी दबने के बिल्कुल गोड़ आवाज के साथ में टैक्टर सलगा है और बाल अते हैं टैक्टर में किसी बात की कोई दिक्कत नहीं है और लिफ्ट अलग खोल रखी है टैक्टर का लिफ्ट से कोई मतलब नहीं है मैं थोड़ा एक बारा पूर दिखा देता हूं यह देख सकते हैं आप रोंटर जो है भाईयो पूरा दहा हुआ चल रहा है यह देख सकते हैं और लिफ्ट जो है वाईयो उस पर से टैक्टर की अलग खोल भी इससे की किसी तरह का कोई देख सकते हैं हैं इतना इसे दबा सकते थे हम दबा दिया हमने लेकिन टैक्टर जो है बिना आर्ग्यम ड्रोप करे चल रहा है दबादा कि यह आप देख सकते हैं पूरा जमीन मपड़ी का रोटावेटर अच्टर जो है डिजिल जनल मीटर के साथ में आता है पावर इस्टेरिंग है यह देख सकते हैं आप पहुत जब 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 चलो जीए सब्सक्राइब डोजार रेटी डारीओं कर दिये इसके फिर लगव जब जाते हैं यह देख सकते हैं हापे जो है इसका इंडीपेंडेंटन कलाच है यह आप देख सकते हैं रोटर जो है पूरा लगा हुआ है बहुत बढ़ियों कि इसी तरह का कोई लोड़ नहीं माद आप यह आप देख सकते हैं बहुत बढ़ियों बहुत ही अच्छा रोटर चला रहा है बहुत ही अच्छा रोटरवेटर चला रहा है कितनी जवज चुपाय हुई है और ट्यक्टर में जो है कंपणी ने दो डियो ऑर पिम दिये हैं यह 5040 एक साथ सो बचास अगर आप 540 और 750 के लेंगे तो यह अलग है और एक दूसरा मोडल आता है 540 और रिवर्स पीडियो वो दूसरा मोडल मिलेगा आपको भाईो वीडियो कैसी लगी जरूर लाइक सेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट में जरूर बताना नमस्का